परमेश्वर का प्रेम और अनुग्रह हमें पुनः स्थापित कर देता है। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि यीशु ने अपने शिष्यों के लिए नाश्ता बनाया मछलियों और रोटियों का, वो भी समुद्र के किनारे, भोर के समय जब मौसम एकदम सुहाना होता है। मैं समझता हूँ यीशु एक अच्छा कुक था, क्योंकि वो सर्वज्ञानी है और उससे कभी कोई गलती नहीं होती, इसलिए उसने टेस्टी नाश्ता ही बनाया होगा। अब सोचो, समुद्र तट पर परमेश्वर के साथ सुहाने मौसम में टेस्टी नाश्ते वाली पिकनिक। आप अंदाजा लगा सकते हैं शिष्यों को कैसा अनुभव हो रहा होगा। वैसे अनंत काल के जीवन में इस तरह की पिकनिक रोज होगी, लेकिन सिर्फ उनके लिए जिन्होंने यीशु के बलिदान से मिलने वाली क्षमा को स्वीकार करके उद्धार पा लिया होगा। यीशु को क्रूस पर ले जाते समय पतरस ने अपनी जान बचाने के लिए तीन बार यीशु का इनकार किया था, जब वो कोयले की आग सेक रहा था प्यादों के साथ, बहुत ठंड थी उस समय। लेकिन यहां पर आग के पास ही यीशु पतरस को सार्वजनिक तौर पर पुनः स्थापित कर देता है, रिस्टोर कर देता है। पतरस ने तीन बार यीशु का इनकार किया था। तीन बार यीशु ने पतरस से यहां पूछा कि क्या वो उससे प्रेम करता है। जब पतरस ने हां में उत्तर दिया तो यीशु ने उसे अपनी भेड़ों को चराने के लिए कहा। यह कहना एक बात है कि आप यीशु से प्यार करते हैं, लेकिन असली परीक्षा तो इस बात की है कि क्या आप यीशु की सेवा करने की इच्छा भी रखते हैं। पतरस ने पश्चाताप किया था और यहां यीशु उसे अपना जीवन उसके लिए समर्पित करने को कह रहा था। पतरस का जीवन तब बदल गया जब उसे अंततः एहसास हुआ कि यीशु कौन था। पतरस का पेशा मछुआरे से बदलकर इवेंजलिस्ट यानी प्रचारक का बन गया, जिसे मनुष्यों को पकड़कर लाना था, और साथ में उसे एक चरवाहे की जिम्मेवारी भी सौंप दी गई थी, मतलब पास्टर की, जिसे अपने भेड़ों की रखवाली करनी थी। उसकी पहचान एक आवेगी मनुष्य से बदलकर, जो हमेशा आवेश में आ जाता था, उससे बदलकर अब एक चट्टान की हो गई थी उसकी पहचान, क्योंकि उसका विश्वास अब चट्टान की तरह मजबूत हो गया था। इसके अलावा यीशु के साथ भी उसका संबंध बदल गया था। उसे पूर्ण रूप से क्षमा कर दिया गया था और अंततः वह यीशु के उन शब्दों का महत्व समझ गया था जो यीशु ने अपनी मृत्यु और पुनरुत्थान के विषय में कहे थे।
यूहन्ना इक्कीस पंद्रह। भोजन करने के बाद यीशु ने शमौन पतरस से कहा, हे शमौन, यूहन्ना के पुत्र, क्या तू इनसे बढ़कर मुझसे प्रेम रखता है? पतरस ने उससे कहा, हाँ प्रभु, तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रीति रखता हूँ। यीशु ने उससे कहा, मेरे मेमनों को चरा। तो यीशु ने यहाँ पतरस को यूहन्ना का पुत्र कहा, जैसा उसने तब कहा था जब वो पतरस से पहली बार मिला था, यूहन्ना एक बयालीस में। इससे पता चलता है कि यीशु पतरस के साथ एक नई शुरुआत कर रहा था, जिसमें पतरस की गलती को बिल्कुल ध्यान में नहीं रखा जाएगा। जब भी हम अपने पापों को अंगीकार करके यीशु के सम्मुख जाते हैं तो यीशु हमें भी इसी तरह पुनः स्थापित कर देता है और हमारे साथ एक नई शुरुआत करता है। मतलब एक तरह से यीशु हमसे कहता है, तुमने अपने पाप की सच्चे दिल से क्षमा मांग ली और मैं देख सकता हूं कि तुम्हारा हृदय अब साफ है, इसलिए मैं तुम्हारे पाप को ना केवल क्षमा कर दूंगा, क्योंकि मैं उसका दंड पहले ही भुगत चुका हूं, बल्कि अब मैं उसे याद भी नहीं रखूंगा। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे जुलाई के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी जुलाई का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माई अकाउंट में जुलाई के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।